गुड मॉर्निंग सभी साथियों को हमारी तरफ से राम राम। आज एक महत्वपूर्ण टॉपिक पर चर्चा करेंगे जो बहुत ही ट्रेंडिंग है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपको जानने के लिए भी, कि प्रभु श्री रामचंद्र जी के मंदिर को देने वाली भाजपा आखिर अयोध्या ही नहीं बल्कि पूरे अयोध्या मंडल में, यहाँ तक कि 100-100 किलोमीटर की परिधि में भी कहीं नहीं जीत पाई। अयोध्या मंडल और आपका एक धर्मनगरी प्रयागराज मंडल में भी वही हाल है। प्रयागराज मंडल में आपके जो भी चार जिले हैं, कौशाम्बी, प्रतापगढ़, फतेहपुर और इलाहाबाद, इसमें भी कोई सीट नहीं जीत पाई। सिर्फ एक सीट प्रयागराज में जो दो लोकसभा सीट है फूलपुर वाली, उसी में जीत मिली। आखिर ऐसा क्यों भाई? अयोध्या की सारी सीट हार गई, प्रयागराज की सारी सीट हार गई, जबकि प्रयागराज में कहते हैं इतना बड़ा भव्य मंदिर दिया, नारा था कि जो राम को लाए हैं हम उनको लाएंगे। लेकिन मैं इस चीज़ से तो संतुष्ट नहीं था, क्योंकि हम ये मानते हैं कि राम जी तो हम सबको लाए हैं, हम कौन होते हैं उनको लाने वाले, है ना। तो ये मुझे जो वजह समझ में आई वो मैं बताने वाला हूँ। सबसे मुख्य वजह आपको यहाँ पे थोड़ा दिख रही है, जो मैंने अनुभव किया अपने गांव देहात में। मैं भी अवध का ही रहने वाला हूँ, सुल्तानपुर में हमारा भी घर है, मंदिर के परिधि में पचास किलोमीटर के अंदर में। अब यहाँ पे क्या कहानी है कि सबसे बड़ी जो मुख्य वजह युवा, आपने देखा होगा लखनऊ में कितना बड़ा माहौल बना था, है ना। इको गार्डन में कितना प्रदर्शन हुआ, पेपर कैंसिल हो गया। आप सोचिए कि पचास लाख से अधिक बच्चों ने फॉर्म डाला था, उनसे जुड़े हुए उनके परिवार के लोग कितने वोट गड़बड़ हुए। और ये तो एक छोटी सी बात है भाई, पूरा का पूरा टाइम बीत गया, दस साल आपने कितनी वैकेंसी दिया, कितना पद भरे, क्या हालात है युवाओं की, देख ही रहे हो। दूसरा, ये तो आपको एक स्लाइड दिख रहा है कि कहाँ कहाँ की क्या हाल चाल है, किसानों की क्या हालत है पता है। जो किसान इंक्लूडिंग मी, भैया हमारे घर में भी हर साल फसल बेची भी जाती थी। अब क्या कंडीशन है कि अपना भर का हो जाए घर परिवार को, वही बड़ी बात है। उसका कारण जानते हो क्या है? उसका कारण दिखा रहा हूं तुम्हें। उसका कारण ये है, देखो हर चीज़ अपनी अपनी जगह अच्छी लगती है, लेकिन कोई भी चीज़ जब ओवर होने लगे तब वो गड़बड़ हो जाती है। उसका कारण ये है, ये भैया जान से मार देते हैं। अभी तुम्हें वही न्यूज़ की स्लाइड दिखा रहा हूँ, कितने किसानों को इन्होंने जान से मार दिया है। और दूसरी बात, इतना ही नहीं, किसान इस तड़पती धूप में और कड़कती ठंड में जा करके अपनी खेत की रखवाली ना करे तो कुछ होने वाला नहीं है। और ये अयोध्या का है।
उसी अयोध्या का है जहाँ श्री राम प्रभु जी को लाया गया है, ऐसा स्लोगन में था ना। वहाँ पे देख रहे हो सोशल मीडिया पर पिक्चर वायरल हो रही थी कि जेसीबी से गायों को दफनाया जा रहा था, क्योंकि जो गौशाला बना है उनकी इतनी हालत बुरी है कि गौशाला में कुत्ते नोच नोच के खा रहे हैं गायों को। ये हमारे सुल्तानपुर की बात है, हमारे ग्राम सभा की ही बात है जनाब, क्योटली। उस समय वायरल भी था ये, अभी दिखाता हूँ वो भी स्लाइड आपको, बिल्कुल रियलिटी है। इसमें मैं आपको ये दिखाना चाहता हूँ कि जो गौशाला की सिस्टम है वो क्या है। सरकार इस पर करोड़ों रुपया खर्चा की कि ये जो बेसहारा, पहले इनको आवारा बोला जाता था, फिर इनको बेसहारा रखा गया नाम। हाँ, नाम तो खूब बदला गया गुरु, इलाहाबाद से अयोध्या रख दिया गया, सॉरी इलाहाबाद से प्रयागराज, फैजाबाद से अयोध्या, लेकिन काम नहीं बदला है ना। तो इनका नाम तो बदल दिया, आवारा जानवर से इनको बेसहारा जानवर कर दिया, लेकिन ये फिर भी बेसहारा में भी कोई सपोर्ट नहीं पाए। जो इनके जिम्मेदार हैं यहाँ पे देखो, वो खुद ही इनका सब कुछ खा गए। हाँ, जो चारा भूसा मिलता था। यहाँ पे आप देखिए, ये बिल्कुल सही न्यूज है, हमारे ग्राम सभा की है। इसमें हमारे प्रधान जी और हमारे जो कोटेदार हैं और जो भी मतलब उसमें जिम्मेदार वगैरह वगैरह, कोटेदार का रोल इसमें नहीं था उनका। भैया ये कहना है मेरे मुंह पे, मैं रिकॉर्ड तो नहीं किया हूँ, कि सत्ताईस रुपया मिलता है एक दिन के हिसाब से, ऐसे कुछ समथिंग, हाँ मतलब नौ सौ रुपया महीना के आसपास मिलता है एक गाय को खिलाने के लिए, उतने में हो नहीं पाता है, ठीक है, उनका ये कहना है। और ये हालात है मेनका जी के क्षेत्र में। मेनका जी अब की बार काफ़ी ऑटो के अंतराल से हार गई। मैं इस सेशन में आपको कुल मिला के ये बताना चाहता हूँ कि आखिर वो क्या रीजन है कि जो इतना बड़ा भव्य मंदिर का आयोजन करने के बाद भी भैया एक भी सीट अगल बगल कहीं नहीं मिली। एक तो आचार्य शंकराचार्य जी कह रहे थे उस समय कि अधूरे मंदिर का शिलान्यास नहीं करना चाहिए, बिल्कुल भगवान रूठ जाएंगे। तो कहीं भगवान श्री राम जी खुद ही नहीं नाराज हो गए कि घर उनका पूरा बना नहीं, पहले लाके बसा दिया। कुछ भी वजह हो, लेकिन जो मैंने देखा और जो मैंने अनुभव किया है, किसानों की हालत बहुत पतली है भाई, बहुत गड़बड़। आप ये समझ लो, मैं यहाँ खड़ा हूँ आपके सामने ना, अरहर तक की दाल, उड़द की दाल, मटर की दाल, ये सब हम लोग के यहाँ खेत में खुद पैदा होती थी, यहाँ तक कि बेचा भी जाता था। हम लोग के किसानों की यही हालत है कि अगर पैसा कहीं काम लगता है पैसे का, तो दस किलो, बीस किलो, पचास किलो, एक कुंटल दाल, गेहूं, चावल कुछ भी बेच करके काम चलाया जाता है। खर्चा ऐसे ही मिलता है, पैसा नहीं आता कहीं से, क्योंकि कोई जॉब करने वाला नहीं होता जनाब।
और इतनी भी हालत होती गाँव में, जो लोग गाँव कृषि से संबंधित है उनको पता है, बच्चे मोबाइल रिचार्ज कराने के लिए भी दस किलो गेहूँ बेच के ले आते हैं जाके, समझ रहे हो? क्योंकि वही माध्यम है, वही सोर्स था। लेकिन अब इस सिस्टम ने वो भी खत्म कर दिया। क्यों? भैया पाँच किलो राशन मिलेगा, चाहे खा लो चाहे बेच लो। क्यों? क्योंकि तुम्हारी खेती में कुछ होना नहीं है। होगा तब भैया जिनके थोड़ा मोड़ा खेती है अगर दो चार बीघा, वो क्या करेंगे, थोड़ा जाल फांस लगा लेंगे, उसमें भी कार्रवाई होती है। अगर आपने कटीले तार लगाए तो उस पर भी जुर्माना होता है, केस होता है। हाँ, मतलब मरो जियो जाओगे कहाँ? और जो इसमें खर्चा लगता है, जो मेहनत लगती है, उसका कोई जिम्मेदार नहीं है। भाई किसानी ऐसे आसान थोड़ी है। तो ये सारी कहानी है जो मुझे समझ में आया। वैसे आपके क्या विचार हैं आप मुझे कमेंट करके बताएँ। जो मुझे समझ में आया मैंने ये देखा, सबसे बड़ी परेशानी युवाओं की बेरोजगारी और दूसरी परेशानी किसानों की समस्या। युवाओं की ये हालत तो आपने देखा होगा, इको गार्डन में मैंने आपको दिखाया था, काफ़ी बवाल हुआ था, हम लोग भी गए थे, देखा था ना। ये तो एक एग्जाम्पल है, ओनली ट्रेलर है ये। वहां पर टीचर भर्ती वाले जाके देखो जिनके साथ घोटाला हुआ है, वो बैठे हैं पिछले कितने साल से जानते हो, तीन चार साल हो गए बैठे हैं वहां पे, अभी भी वहीं जाते हैं दो चार लोग, उनका ब्याह हुआ हो गया कुछ तो अपने बच्चों बच्चों को लेके जाते हैं, बैठ के दूध पिलाते हैं, अभी भी वो धरना पे हैं, उनका कोई नहीं सुनने वाला है। और इसमें सुनवाई इसलिए हुई, सुनवाई में लोग बड़े खुश थे कि भैया पेपर कैंसिल हो गया, बड़ी खुशी की बात है। खुशी उतना हो रही थी जितना ज्वाइनिंग होने पे होती है, इसलिए हुई क्योंकि इतना ज़्यादा संख्या में जनता इकट्ठा हुई इसलिए हुई, लेकिन ये भी दांव चला नहीं, इसमें भी गड़बड़ा गया। तो कहीं ना कहीं यहाँ से ये समझ में आता है कि देखो अब जनता त्रस्त हो चुकी है, जो बेसिक ज़रूरतें हैं वो पूरी होनी चाहिए। कहते हैं, कहावत है कि अगर इंसान को भूख लगी है और तुम उसे खाने की जगह कहो चलो तुमको नहला के तुम्हारा श्रृंगार कर लाएँ, हाँ तुमको शॉपिंग करा लाएँ, तो उसको अच्छा नहीं लगेगा। तो वही हालत है, वही सिस्टम है कि इंसान की जो हालत है इस समय वो भैया बहुत जो आवश्यक बेसिक नीड है वो नहीं हो पा रहा है, और आप कह रहे हो कि चलो तुमको शॉपिंग करा लाएं और जो है लंबे लंबे सपने दूर दूर की बातें करें, तो वो थोड़ा सा लोगों को कम जमती है। और हाँ, अब की बार ईवीएम का मुद्दा भी नहीं चला। जहाँ तक एक्सपर्ट की राय है, सूत्रों के हवाले से ये खबर है कि ईवीएम का मैटर तब हो पाता है जब थोड़ा बहुत अंतराल का बात रहती है। जब लाखों लाख का गैप है तो ईवीएम में कुछ ऐसा हो नहीं पाता है। फिलहाल भगवान जाने, मैं तो कुछ नहीं जानता उसके बारे में, आप जाने, है ना, जनता जनार्दन। बाकी जो कुछ भी हो रहा है, मेरा यही मानना है कि सिस्टम बदलना चाहिए, सरकार बदलने से चीज़ें नहीं बदलती हैं। नहीं तो पिछले जब से देश आज़ाद हुआ सत्तर पचहत्तर साल से सरकार तो बदल रही है हर पाँच साल में, कुछ बदला।
कितने क्राइम हुए हैं, कितने घोटाला हुए, कितने स्कैम हुए, सब कुछ हो रहा है है ना? और होता भी रहेगा। तो जनता ये जो सरकार चेंज करने का कंसेप्ट लाती है, मेरा ये मानना है, जिस दिन रोड पे उतर करके सिस्टम चेंज करने के लिए आगे बढ़ेगी, उसी दिन कुछ बदलने वाला है। लेकिन इतना आसान है भी नहीं और ना इतनी जल्दी कोई करेगा, क्योंकि ये कहावत है क्या कि जो बहुत ही निचले तबके के हैं, जिनकी कोई औकात नहीं है, उनसे कुछ होता नहीं है। हाँ ठीक है। और जो मीडियम लेवल के हैं, उनके पास फुर्सत नहीं है नौकरी से, बिजनेस से, उनके काम धंधा से। और जो बहुत ऊंचे लेवल पे बैठे हैं, जिम्मेदारी वाले पद पे, उनको ज़रूरत नहीं है, क्योंकि उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है। तो यही वजह है सिस्टम ना बदलने की। तो फिलहाल ठीक है, इस वीडियो में इतना ही। हाँ, बाकी सारी चीज़ें आपको लगभग पता होंगी। आ, मैं आपको एक वीडियो दिखाना चाहता हूँ, यहाँ पर दिखा दूँ या ना दिखा दूँ, दस मिनट से ज़्यादा ही वीडियो हो जा रहा है। तो मेरा यही कहना था कि मुख्य मुख्य जो वजह थी मैंने आपको दिखाया। बाकी हाँ, आपका क्या कहना है, आपके क्या विचार हैं, आप मुझे उसे ज़रूर बताएंगे, ठीक है। आप अपने विचार हमें ज़रूर बताएं कि ऐसी क्या वजह रही ये इतना दुर्दशा होने की, भैया ऐसी क्या वजह रही। तो ठीक है, देखते हैं वीडियो प्ले होता है कि नहीं। देखो इस पे हो सकता है यूट्यूब कुछ सिस्टम ना लगा दे। कुत्ते नोच रहे हैं गौशाला में गायों को, थोड़ा क्लियरिटी कम आ रही होगी। जाने तो यहाँ पे दिखाना भी सही नहीं है इसको, क्योंकि यूट्यूब का सिस्टम है उसके खिलाफ हो जाएगा, तो नहीं दिखाना चाहिए ऐसी चीज़ें, ठीक है। तो बस बस इस वीडियो में इतना ही। कोई गलती हुई, कोई सुझाव है आपके, ज़रूर हमें बताएं। और एक खूबसूरत लोकतंत्र के लिए हर किसी का भाग लेना बहुत ज़रूरी है, इसलिए वोटिंग आप लोग भी ज़रूर करें। और हाँ, इन सब टॉपिक पे खुल के चर्चा करें और खुल के सामने आएँ, क्योंकि आपकी जो नौकरी है, आपकी जो रोजी रोटी है, यहाँ तक कि आपकी जो सांसें भी आप ले रहे हो, वो इस राजनीति के गलियारों से होते हुए ही आती है। समझ रहे हो ना? नहीं समझ रहे हो? बहुत अच्छा पढ़ाकू हो, दिन रात पढ़ोगे, कोई वैकेंसी नहीं आएगी, कोई ज्वाइनिंग नहीं होगी, कोई नौकरी नहीं मिलेगी, क्या करोगे बताओ, क्या करोगे? राजनीति से ही सब होता है, वही डिसाइड करते हैं कि क्षेत्र में कितना वैकेंसी होगी, क्या सिस्टम होगा। भाई आपके सांसद विधायक ही आपके रूल बनाते हैं, सिस्टम बनाते हैं, जिनको तुम चुन के भेजते हो, समझ रहे हो ना? तो फिर कहो नहीं हम तो वोट नहीं देते जनाब, हमको तो राजनीति से मतलब नहीं, हम तो सिर्फ पढ़ते हैं। ऐसे पढ़ने वालों को बहुत देखा हूँ, 2014 से लेके 24 तक पढ़ रहे हैं, अभी कुछ हुआ नहीं। हाँ बच्चा बच्चा हो गया एक आध दो, अलग बात है, और कुछ नहीं हुआ, समझ रहे हो? तो जरूरी है, ये बहुत जरूरी है।
जागो, समझ रहे हो? ठीक है, तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद है कि आप समझ पाए होंगे। यहाँ पर देखिए सब न्यूज की कटिंग है, बहराइच, बलिया, गोंडा, अयोध्या, यहाँ पर सीधा सीधा मौतें हुई हैं। सांडों के हमले से, गायों के हमले से, आवारा जानवरों के हमले से मौतें हुई हैं किसानों की, समझ रहे हो? अब ये दिखने लगा इसका असर, इसका असर ही है कहीं ना कहीं जो ये हाल हुई। ठीक है, फिलहाल इतना ही, थैंक यू।